अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। I hope आप लोग जहाँ पे भी होंगे ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे, टिप टॉप होंगे। मोहसिन भाई मेरे साथ मौजूद हैं और एक और ख़ूबसूरत सुबह, और आज बारिश नहीं है, पिछले दो तीन दिनों से बारिश हो रही है। वापस बैक टू स्क्वायर वन, जहाँ पे हम रेगुलर शो करते हैं वहीं पे आज मौजूद हैं। और उम्मीद करते हैं जी आप लोग जहाँ पे भी हैं ठीक ठाक होंगे। और आज पाकिस्तान वर्सेस इंग्लैंड पहला टी ट्वेंटी मैच खेला जाएगा, उस मैच पे भी बात करेंगे। फिर आपके जो मैसेजेस आए हुए हैं वो भी शामिल होंगे। कुछ आपने बताया कि क्या कम्बिनेशन होगा टीम का पाकिस्तान का, तो मोहसिन भाई अपनी टीम बताएंगे, मैं अपनी टीम बताऊंगा, कोच साहब उसको इंडोर्स करेंगे या नहीं करेंगे या तब्दीली करेंगे वो भी बताएंगे। और उसके अलावा कुलवीर सिंह साहब वो कह रहे हैं कि junior Kohli will come in 2021, यानी अगले साल। तो मोहसिन भाई को मुबारकबाद, मामू बनने वाले हैं मोहसिन भाई, और हमें मुबारकबाद, हम भी चाचा ताया बनने वाले हैं। <laughs> तो मोहसिन भाई congratulations to you, how are you?
पहले तो आप दोबारा अपना तारुफ सही तरह कराया करें, must be shine and fine. आपको एक हज़ार दफ़ा कहा है, लोग नाराज़ हो।
और यार वो शाइन फाइन नहीं है, वो गलत है।
नहीं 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 नहीं, वो बेशक गलत हो भाई, ये देख लें, सुन लें, यही सुनाना चाह रहा था मैं आपको।
और यार आपकी भाभी ने बोल दिया गलत है तो गलत है।
लेकिन वो बेशक भाभी ने कहा है, जब लोग हमारे हमारे फैंस की डिमांड है।
ओ नहीं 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 नहीं, आप आपकी भाभी ने बोला है कि आप बोला करो hello everyone, I hope you are doing great, yes this is what.
नहीं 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 फैंस की डिमांड है। नहीं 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 no please no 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 no.
<laughs> यार
ਓ ਯਾਰ ਹਲੇ ਤੇ ਘਰ ਨਹੀਂ ਆਈ ਤੇ ਇਹ ਹਾਲ ਹੈ ਯਾਰ, ਖੁਦਾ ਦਾ ਖੌਫ ਕਰ ਯਾਰ।
यार जड़ी अच्छी
ਅਸੀਂ 28 ਸਾਲ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਡਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਤੂੰ ਤੇ ਆਉਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਡਰ ਰਿਹਾ। Must be fine and shine.
भाई, जो अच्छी बात हो बंदे को सीख लेनी चाहिए।
No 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 no, show will start only when you are fine and shine.
ਮੈਂ ਭਾਈਜਾਨ ਫੋਨ ਕੀਤਾ ਆਪਣੇ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦੇ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਨੂੰ, ਕਾਲਜ ਵਾਲੇ ਨੂੰ।
ਭਾਈ ਤੂੰ ਜਿੱਥੇ ਮਰਜ਼ੀ ਫੋਨ ਕਰ ਭਾਈ, ਨਹੀਂ, ਨੋ, ਯੈਸ, ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਫੈਮਿਲੀ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਤੇ ਦੁਨੀਆ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਹਿੰਦੀ ਰਹੇ।
ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਭਾਈਜਾਨ ਇਹ ਠੀਕ ਹੈ ਫਾਈਨ ਐਂਡ ਸ਼ਾਈਨ? ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਨੋ। ਓਕੇ ਯਾਰ, I hope you are fine and shine ਯਾਰ।
ਯੈਸ,
मोहसिन भाई you are becoming मामू, how you feeling?
ਓ ਯੈਸ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, सुप्रभात, सुबह खैर, गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल, नमस्कार। और मैंने आ, मैं बिल्कुल मामू बनने वाला हूँ। मुझे फ़ख्र है कि किंग कोहली के घर अगर मेरी बहन है तो मुझे इसमें क्या एतराज़। हमारी तो बहन कोई नहीं थी, अल्लाह ताला ने अगर हमारी उसको बहन, हमने तो हमेशा जिसको भी समझा है बहन ही समझा है, हमको बगैरत थोड़ी है। अल्लाह का शुक्र है कोच साहब नाना बन रहे हैं, कोच साहब नाना बन रहे हैं, ये सबसे अच्छी बात है।
Light light.
देखें हम तो मामू बन रहे हैं, कोच साहब नाना बनेंगे और इंशाअल्लाह जो अगले साल जूनियर कोहली आएगा उसको दुनिया क्रिकेट का एक मेरा ख्याल है वो तमाम रिकॉर्ड तोड़ देगा। जब कोच ऐसा हो, यानी नाना इतना स्ट्रांग कोच हो, मामू सुन लेना यार, अब आपने बात की है तो मुझे बात करने दें।
ओ यार, हाँ हाँ हाँ
मामू जो है वो अल्लाह की मेहरबानी से जो थोड़ा बहुत उसने काम किया, थोड़ी बहुत क्रिकेट समझता है, तो बाप जिसका कोहली हो तो फिर ताया जिसका तेंदुलकर हो तो फिर सोच लें क्या क्या हो सकता है।
हाँ। सही बात है सही बात है।
तो बात यह है कि थैंक यू वेरी मच.
हम्म।
कल जी बहुत बड़ा दिन था, शहज़ादा कासिम की मेहंदी का दिन था। सब फैमिली के लिए जिन जिन्होंने कहा था और जिन्होंने नहीं भी कहा था उन तमाम के लिए दुआ की है।
हम्म।
अल्लाह ताला ना सिर्फ कोरोना बल्कि तमाम बीमारियों से दूर करे और सबको सबको खुशियाँ दे, मोहब्बतें दे, प्यार दे, क्योंकि यही प्यार है जो आगे जाता है, ये नफ़रत यहीं दफन हो जाती है।
बेहतर हो। आज जिन जिन के जो मसाइल हैं सब ठीक हो। हम्म। सही बात है, सही बात।
आज जो है एक और बड़ा दिन है, आज गाज़ी सरकार का दिन है। आज भी वही दिन है कि जो शहनशाह वफा का दिन है। हमारी दुआएं हैं कि अल्लाह ताला इस कोरोना से तमाम बीमारियों से दूर दे और गाज़ी अपने अलम के सदक़े में जो बेऔलाद हैं उनको औलाद दे, जिनके घरों में तंगी है उनके घरों में खुशहाली कर दे और सारी जिनके आपस के इख्तलाफात हैं उन्हें मौला दूर कर दे।
बिल्कुल सही बात है जी। वापस सब ठीक हो। अच्छा। बिल्कुल सही है जी।
आमीन।
आ, पाकिस्तान वर्सेस इंग्लैंड पहला टी ट्वेंटी मैच आज खेला जाएगा। डे एंड नाइट होगा और जो दूसरा वाला है वो दिन के टाइम पे होगा, वो दिन में है, फिर तीसरा वाला भी वो डे एंड नाइट होगा। तो रिकॉर्ड जो सजेस्ट करता है स्टैट्स, वो तो कोई पाकिस्तान की फेवर में नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान ज़्यादा मैचेस हारा हुआ है, चार मैचेस हारा हुआ है और ग्यारह चार जीता हुआ है, ग्यारह हारा हुआ है, उल्टा हो गया हिसाब किताब। पंद्रह में से ग्यारह पाकिस्तान हारा है, चार जीता हुआ है और एक सुपर ओवर में गया था मैच, लेकिन वो भी पाकिस्तान हार गया। तो खैर T twenty is all about छक्के चौके और थोड़ी सी लक भी, तो you can't say हाँ राइट कॉम्बिनेशन भी यू कांट से कि जी पास रिकॉर्ड अगर ऐसा है तो पाकिस्तान जीत नहीं सकता, बिल्कुल जीत सकता है।
right combination भी।
टेस्ट रैंकिंग की बात करें टी ट्वेंटी, तो उसमें भी इंग्लैंड जो है वो ऊपर है, वो दूसरे नंबर पे है, पाकिस्तान चौथे नंबर पे है। उसका फिर यह हरगिज़ मतलब नहीं है कि पाकिस्तान ये नहीं जीत सकता, ना ही तो रैंकिंग ये सजेस्ट करती है और ना ही पास्ट रिकॉर्ड ये सजेस्ट करता है। पाकिस्तान ने अपनी
ਇਸ ਮਾਮਲੇ 'ਚ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਤੇ ਦੂਏ ਮਾਮਲਿਆਂ 'ਚ ਕਰਦਾ ਯਾਰ, ਮੈਂ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਜਾਣਾ।
ਕਿਹੜੇ ਮਾਮਲੇ 'ਚ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਕਿਹੜੇ ਮਾਮਲੇ 'ਚ?
ਬੰਗਲਾਦੇਸ਼ ਸ਼੍ਰੀਲੰਕਾ ਨੂੰ ਹਰਾ ਕੇ, ਜ਼ਿੰਬਾਬਵੇ ਨੂੰ ਹਰਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੋ।
हाँ
ਜਿੱਥੇ ਮੁਕਾਬਲਾ ਆਉਂਦਾ ਕਹਿੰਦੇ स्टैट्स तो ऐसा नहीं करते हैं, स्टैट्स तो ऐसा नहीं करते हैं। कमाल है भाई। ठीक है, बात करें, बात करें, बात करें भाई मेरे।
नहीं तो स्टैट्स स्टैट्स ऐसे ही कह रहे थे ना, पिछले 20 साल में हमने 250 नहीं करवाया चेज आखिरी इनिंग्स में, तो 20 साल का स्टैट तो यही कहता था ना, it can give an idea.
हम्म
जनाब पाकिस्तान वर्सेस इंग्लैंड आपको बता दिया, रिकॉर्ड बता दिया, स्टैट्स बता दिया। बाकी जेसन रॉय जो हैं वो रूल आउट हो गए हैं, पहले वो उसमें नहीं खेलेंगे मैच में। बहरहाल जी पाकिस्तान के कप्तान बाबर आजम और सोमरसेट में जो उनके साथ में खेलते थे टॉम बेंटन, ये दोनों पिछले साल के टॉप स्कोरर थे जो वहाँ का टी ट्वेंटी टूर्नामेंट होता है। तो बाबर आजम टॉप पे थे, थोड़े से रन से कम थे टॉम बेंटन के। और यहाँ जब वो पीएसएल भी खेलने आए थे वो पेशावर की टीम में, तो बड़े ये दोनों आपस में खुश गप्पियों में थे। आज आमने सामने होंगे तो देखते हैं कि कौन क्या कैसा क्या करेगा, सिलसिला कौन किस फॉर्म में है।
तो भाईजान एक सवाल है, पहले आप उसका जवाब दे दीजिए, फिर मैं आपसे पूछूंगा आपकी प्लेइंग इलेवन क्या होनी चाहिए।
जी। जी।
सवाल ये है कि क्या Shoaib मलिक और मोहम्मद Hafeez दोनों प्लेइंग इलेवन का हिस्सा हो सकते हैं कि नहीं, या एक होना चाहिए या दोनों ही नहीं होने चाहिए, यंगस्टर्स को मौका मिलना चाहिए? What is your take on it?
देखिए जी, first of all if they were not in the plans they would have not been in England, that's for sure.
Okay.
Misbah ने देखिए, मिसबा कंफ्यूज था, उसने पहले इन्हें निकाला, फिर जब आपको बैशिंग हुई एक सी टीम की श्रीलंका की से, तो फिर उसकी आंखें खुल गईं।
हम्म हम्म हाँ।
अच्छा, हमारे हमारे यहाँ ये दस्तूर है कि हम सारे काम बाद में करते हैं। दुनिया क्रिकेट हमसे दस कदम आगे होती है, हम उनसे बीस कदम पीछे होते हैं।
हाँ जी।
अगर Hafeez और मलिक हैं तो they are most likely नहीं, they are almost confirm to play.
हम्म सही है।
आज दोनों खेलेंगे वो। देखिए, मैं ये समझता हूँ ये बात बहुत सही है कि इन दोनों को तकरीबन दो साल पहले रिटायर हो जाना चाहिए था और आपके पास बेंच स्ट्रेंथ होनी चाहिए, लेकिन बदकिस्मती है आपके पास बेंच स्ट्रेंथ नहीं है।
हम्म।
अगर ये पिंडी का कोच होता या कोई डोमेस्टिक कोच होता टॉप लेवल का, जैसे Sabih Azhar थे, जैसे तैमूर थे, जैसे एक यंग कोच आया था अयाज अकबर, अगर इस तरह के कोचेज़ होते ना तो हमारे पास बेंच स्ट्रेंथ इतनी होती कि अगर हम इंडिया की तरह तो नहीं देखें, उनका इंफ्रास्ट्रक्चर बड़ा मजबूत है, उनके ब्रेन्स बड़े मजबूत हैं, इसमें कोई शक नहीं है, जो इन्वॉल्वमेंट्स हैं उनकी बेंच स्ट्रेंथ अच्छी थी, लेकिन हम भी कम से कम नंबर टू पे होते बेंच स्ट्रेंथ के हिसाब से, मतलब दो दो तीन तीन प्लेयर होते टॉप में।
हम्म। हम्म
देखें, आपकी ओपनिंग पिछले कई साल से स्ट्रगल कर रही है।
हाँ।
ये मान लें कि आमिर सोहेल सईद अनवर के बाद आपको ओपनिंग पेयर उस तरह नहीं मिला। इमरान नज़ीर, शाहिद अफरीदी पैचेस में करते थे, तेज़ खेलते थे, लेकिन जिसे कहते हैं एक मुस्तनद, जैसे शर्मा और धवन आते हैं, जैसे राहुल और
नहीं मिला मिला। अब इन दोनों का क्या करना है? इन दोनों में से कौन खेलेगा?
किन दोनों में से दोनों खेलेंगे भाई।
मलिक और Hafeez में से आज की टीम में दोनों खेलेंगे, तो आप किसी एक को मतलब नहीं कह रहे कि कोई एक खेले, दोनों।
यस, बोथ आर प्लेइंग. नहीं, मैं तो दोनों को बाहर, मैं तो रखता ही ना साथ से ना। अब वो हैं तो वो दोनों खेलेंगे आज, क्योंकि मेंटेलिटी मिसबा की ये है ना, मेंटेलिटी पे जा रहा हूं मैं।
हम्म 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 ठीक है।
मैं अभी आपको टीम बता देता हूं, अगर आप सुनना चाह रहे हैं या बाद में सुनना चाह रहे हैं।
टीम हाँ बताइए आप, नहीं बता दीजिए अभी आपने टीम।
लें आपकी टीम जो मिसबा खिला रहा है, या मैं अपनी टीम दूं।
हम्म अपनी टीम तो जो आप चाह रहे हैं वो बताइए ना।
हैदर अली बाबर आजम ओपनर है मेरे, Hafeez आएंगे इनके बाद, फिर इनके बाद Shoaib मलिक आएंगे।
हम्म हम्म ठीक है।
मैं खुशदिल शाह और इफ्तिखार में से इफ्तिखार के साथ जाऊंगा इस मैच में, वो इसलिए कि वो मेरी बॉलिंग को भी थोड़ा सा जो है ना देगा।
हाँ।
फिर एक्सपीरियंसड है खुशदिल शाह, इमोशंस में रन करता है। ऊपर हैदर अली भी पहला मैच होगा तो मैं थोड़ा सा यहाँ एक्सपीरियंस पे आ जाऊंगा। नीचे Rizwan आएगा, इमाद है, शादाब है, फिर मेरे तीन बॉलर आ जाएंगे, शाहीन, आमिर और वहाब।
ठीक हो गया जी, ठीक हो गया। और आपने दोनों को रख लिया है अच्छा, मैं ये मैं जो अपनी टीम बता दूं, मैं ये जो मैं समझता हूँ कि टीम बेहतर है, ठीक है।
जी, दोनों को रख लिया। हाँ, आप अपनी बनाए।
फ़खर ज़रा आउट ऑफ फॉर्म था, लेकिन आ, उसको मौका मिलना चाहिए, मैं चाहता हूँ अभी भी। बाबर आजम और वो ओपनर और वन डाउन हैदर अली। उसके बाद Hafeez, फिर इफ्तिखार, उसके बाद जो है Sarfraz को। हालांकि कल हिंट दिया है Babar Azam ने बात करते हुए कि वो Rizwan के साथ ही जाएंगे क्योंकि उसका जो है टेस्ट सीरीज़ बड़ी अच्छी गई है। लेकिन देखें उसका पास्ट जो रिकॉर्ड है टी ट्वेंटी का ज़रा बेहतर नहीं है। कितने मैचेस खेले हैं? अठारह मैचेस खेले हैं, सोलह की एवरेज है और सौ का भी स्ट्राइक रेट नहीं है, सतानवे का स्ट्राइक रेट है। और ये टी ट्वेंटी मैच है, टेस्ट सीरीज़ तो है नहीं। Sarfraz का उसकी निस्बत बहुत अच्छा रिकॉर्ड है। Sarfraz के जी अट्ठाईस की एवरेज है, एक सौ अट्ठाईस का तकरीबन स्ट्राइक रेट है, हाईएस्ट भी एटी नाइन not out है। तो मैं Sarfraz के साथ ही जाऊंगा। अब पता नहीं को किस किसको खिलाते हैं, लेकिन this is what I want. Imad है, फिर शादाब है, उसके बाद आमिर है और वहाब और हसनैन या हार, हारिस रऊफ़, हसनैन कर लें तो ये उसमें है। मैं दोनों में से एक रखा है क्योंकि एक हम यंगस्टर्स को मौका दें, एक सीनियर को मौका दें। अब अगर फ़खर ज़मान ना हो तो खुशदिल शाह को देखा जा सकता है। तो भाईजान ये मेरी टीम है। अब उसमें कोच साहब आप आ जाएं जल्दी, आप आप बताइए कि कौन सी टीम बैलेंस्ड है या आप क्या अप्रोच होनी चाहिए और किस प्लेइंग इलेवन के साथ पाकिस्तान को उतरना चाहिए, आपकी क्या राय है? दोनों सीनियर खिलाड़ी को पहले तो बताएं कि आप नाना
कमाल, वैसे कमाल टीम आपने सेलेक्ट की है। शाहीन शाह को भी बाहर कर दिया आपने, Rizwan जो मुसलसल परफॉर्म कर रहा है उसको भी बाहर कर दिया आपने, Sarfraz अहमद जो बेंच तो क्या जहाज की दुम में भी डिजर्व नहीं करता था उसको आपने टीम में कर दिया।
श... मैंने अभी मैंने अभी आपको Rizwan के रिकॉर्ड बता दिया उसकी।
नहीं, रिकॉर्ड, व्हाट इज रिकॉर्ड यार, जो बंदा परफॉर्म कर रहा है, मैन ऑफ द सीरीज हुआ है, उसे आपने बाहर कर दिया।
हाँ, अठारह मैचों में उसकी सोलह की एवरेज। तो आपको नहीं, आपको नहीं, आपको टी ट्वेंटी टेस्ट में फर्क नहीं पता चलता कि टी ट्वेंटी क्या और टेस्ट क्या है।
एनीवेज कोच साहब, कोच साहब छोड़ दें। और भाई एक बंदे ने कुछ किया ही नहीं, पूरी पीएसएल में कुछ नहीं किया, डोमेस्टिक में कुछ नहीं किया, उसको आपने टीम में रख दिया।
तो Rizwan तो खेला ही नहीं है, वो तो पीएसएल भी नहीं खेला।
यार पीएसएल तो उसको खिलाई नहीं कराची वालों ने, गुनाह तो कराची का है।
हाँ, तो वो उसका जो रिकॉर्ड तो बेहतर नहीं है ना उसका। अगर हमने उसको, मैंने उसको अपनी बात कर रहा हूँ, टेस्ट में बैक किया तो बिल्कुल अच्छा बैक किया, लेकिन टी ट्वेंटी में उसकी परफॉर्मेंस नहीं है तो मैंने उसको बता दिया उसका रिकॉर्ड ही सोलह की एवरेज है, सतानवे का स्ट्राइक रेट है।
कोच साहब, कोच साहब, कोच साहब,
आप जी वो कह रहे थे नाना बन गए हैं
अस्सलाम अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग।
भाईजान, ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ?
ਇਹ ਨਾਨਾ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਕੋਲ ਤੇ ਖੁਦ ਮਾਮੂ ਨੇ, ਤੇ ਇਹਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ ਹੋਇਆ? ਇਹ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਲੱਗਦੇ ਨੇ।
ठीक है, ठीक है,
<laughs>
ओ
बिल्कुल सही है, इसमें क्या शक है। मैं कोई उस तरह का थोड़ी हूँ बुजुर्गों को ना मानूं, मेरे से एक दिन भी कोई बड़ा है तो मेरे बाप की जगह, इसमें कोई शक ही नहीं, शक
सही, हाँ सही है, ठीक है जी, ठीक है जी, मान
नहीं जी नहीं, अगर आप
ही नहीं।
लिया, मान लिया सभी भाई, मान लिया।
अगर आपने नाना बना दिया तो कोई बात नहीं है, मैं इस पे भी खुश हूँ।
वैसे एज तो आपकी है, आपको बुरा तो नहीं मनाना चाहिए नाना बना,
नहीं तो नाना तो ये हैं
नहीं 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 नहीं
आपको तो
ऑलरेडी,
नहीं,
परनाना भी कोई बोल दे।
नाना दादा ये दोनों हैं।
देखें जी, माशाल्लाह मेरे दो नवासे हैं,
हाँ माशाल्लाह
हाँ
एक मेरा पोता है, तो मुझे तो इस पर कोई ऐसी नहीं है, खुशी की बात है।
माशाल्लाह,
और Kohli को और Anushka को बहुत बहुत मुबारकबाद।
हम्म
बिल्कुल।
हाँ।
दुनिया क्रिकेट को मुबारकबाद।
दुनिया क्रिकेट को ये एक बड़ी अच्छा साइन है। किसी भी घर के अंदर जब एक नया बच्चा आता है तो वो खुशियाँ लेके आता है
दोनों सेलिब्रिटीज
इंशाल्लाह।
और मुझे उम्मीद है कि जब ये नया बच्चा आएगा तो ये Kohli के लिए और लक लेके आएगा।
बिल्कुल बिल्कुल इंशाल्लाह।
ठीक है। भाईजान Sarfraz और Rizwan का फैसला करें।
नहीं टीम टीम ਦੱਸੋ ਜੀ ਟੀਮ ਇੰਡੋਰਸ ਕਰੋ ਜਿਹੜੀ ਕਰਨੀ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਚੇਂਜਸ ਕਰਨੀਆਂ ਨੇ ਕਰੋ।
आप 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 बताइए कि दोनों से
ਹਾਂ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਾ ਲਓ ਉਹਨੇ ਤੇ ਅੱਜ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ ਫਾਈਨ ਐਂਡ ਸ਼ਾਈਨ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦਾ। ਯਾਨੀ ਸਾਡੇ ਉੱਤੇ ਹਮਲੇ ਹੈ?
<laughs>
ਸਾਡੇ ਤੇ ਹਮਲੇ ਤੇ ਆਪੇ ਹਲੇ ਤੇ ਆਈ ਨਹੀਂ।
ਹਲੇ ਤੇ ਹਲੇ ਤੇ ਆਏ
ਤੇ ਹਾਲ ਹੈ ਵਿਚਾਰਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿ ਡਿਊਟੀ ਖਤਮ ਹੋਵੇ
ਹਲੇ ਤੇ
ਇਹ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਹੀ ਸਿੱਖਿਆ ਭਾਈ, ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਸਿੱਖਿਆ।
ਤੇ ਫਿਰ ਜਨਾਬ ਹੋਰੀ ਜਾਣ ਕਿ ਹਜ਼ੂਰ ਹਜ਼ੂਰ ਵਾਲਾ ਕਿਬਲਾ ਓ ਕਾਬਾ
ਇਹ ਭਾਈ
अभी तो अभी
ਜਨਾਬ।
बस बस।
तो फ़ोन के ऊपर ही डिक्टेशन आ रही है भाईजान, अभी तो फ़ोन के ऊपर ही
हाँ आप देख लें भाईजान देख लो भाइयों देख स्पीचलेस क्लूलेस ठीक है ये ਹੱਕ ਦੀ ਗੱਲ हो रही है जी जी सभी साहब छोड़ो।
यार देखो यार ये टीम अप हो गए यार, मैरिड बंदे टीम अप हो गए यार।
देखें अब Rizwan की और जो बात कर रहे हैं आप Sarfraz की, ठीक है Rizwan, अब मैं तो हमेशा आपको पता है कि करंट फॉर्म के ऊपर जाता हूँ।
Sarfraz की।
हम्म
बिल्कुल बिल्कुल।
अब जो वो बाहर हुआ है Sarfraz on his own performance बाहर हुआ है, और Rizwan का अगर बाबर उसको टिप कर रहा है, हिंट कर रहा है कि वो मैं उसको खिलाऊंगा, तो मेरा ख्याल है कि वो ठीक जा रहा है, क्योंकि इस वक्त वो फॉर्म के अंदर है।
हम्म।
तो स्ट्राइक रेट उसका Rizwan बेहतर तभी होगा कि वो अब जो क्रिकेट टी ट्वेंटी और खेलेगा, ठीक है।
कैरी फॉरवर्ड खेलेगा। यस
18 मैच तो खेल लिया भाईजान।
नहीं मैं वही कह रहा हूँ, लेकिन वो ऑन एंड ऑफ खेला है ना, मतलब वो कई में सिर्फ बैट्समैन भी एज ए बैट्समैन भी खेला है, Sarfraz के अंडर भी खेला है, लेकिन इस वक्त करंट सिनेरियो के अंदर अब आपको पाकिस्तान को असल में थोड़ा फ्यूचर की तरफ भी सोचना है।
हम्म हम्म
मतलब अब आपने ठीक है, अगर आपने जैसे मोहसिन भाई कह रहे हैं कि ये Shoaib को भी रख लिया हुआ है, Hafeez को भी रख लिया हुआ है, ये एक्चुअली रखा क्यों है? इनको ऑफ कर दिया था, लेकिन पाकिस्तान पिछली जो सात मैच खेला है ना पाकिस्तान टी ट्वेंटी के, उसमें एक पचा एक सौ पचास क्रॉस नहीं कर सका।
हम्म हम्म हम्म।
तो ये फिर उसी वक्त हुआ था जब उन्होंने नए लड़के खिलाए, एक एहसान अली लड़का लेके आए, कुछ और एक दो लड़कों को नए को खिलाया, तो अब इसके फिर वो डेस्परेट हो गया अब, क्योंकि एज ए कोच इतनी बुरी सीरीज़ वो श्रीलंका से हारे थ्री ज़ीरो से, तो अब पाकिस्तान ने फिर इसलिए ये दोनों सीनियर प्लेयर्स को कॉल किया।
बीच में मौके दे दिए। भाईजान आपने कहा कि फ्यूचर को मद्देनज़र रखते हुए तो ठीक है, जो फ्यूचर को देखना चाहिए, शायद कि Sarfraz मैं समझता हूँ कि अभी भी वो ठीक है, इतना वो तो नहीं खेल सकता है। अगर आपने फ्यूचर को मद्देनज़र रखना है तो Rizwan टी ट्वेंटी का नहीं है, फिर आप रोहेल नज़ीर को खिलाएं उसको।
बिल्कुल रोहेल नजीर बनता है।
Rizwan टी ट्वेंटी का प्लेयर अभी तक उसने नहीं परफॉर्म किया।
हाँ बिल्कुल, ये देखें, ये तो
देखें जिसका सौ का स्ट्राइक रेट टी ट्वेंटी में नहीं है, अठारह मौके भाईजान आप माने ना माने अठारह मैचेस अगर मिले हों, अभी ऑस्ट्रेलिया में तीन मैच उसको पूरे मिले हैं, अगर अठारह में से चलो उसको छः में सही तरह बारी नहीं आई, आधों में तो आई होगी, आधों में भी आई होगी तो फिर भी सौ का स्ट्राइक रेट तो बनता है टी ट्वेंटी में कि नहीं?
Rizwan देखना ये होता है कि मोरल क्या है।
हाँ।
एक बंदा टीम में जो आया है ना, वो किस बेस पे आया है सबको पता है।
हाँ।
एक बंदा परफॉर्म कर रहा है कंसिस्टेंटली, अगर आप उसको बिठा देते हैं सिर्फ इसलिए कि उसके पास में 16 का स्ट्राइक रेट है, सतानवे के स्ट्राइक रेट पे है, 16 की एवरेज पे है, तो ये जुल्म होता है।
हम्म।
एक मैच उसको आज का मैच दें, पिछली टेस्ट सीरीज की फॉर्म के हवाले से दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा।
हाँ।
उसने डोमेस्टिक में Rizwan बहुत, बहुत मैच जिताए हैं, ये कोच बैठा है इसको बहुत अच्छी तरह पता है।
हाँ नहीं नहीं।
वो एक फिनिशर भी है, कप्तान ऐसे नहीं उसको बनाया गया था। गलत तो नहीं कह रहा?
नहीं नहीं ठीक कह रहे हैं। Rizwan की असल में जो डोमेस्टिक की टी ट्वेंटी की परफॉर्मेंसेज भी हैं, जो हमारा पी एस एल के अलावा जो हमारा नेशनल टी ट्वेंटी टूर्नामेंट होता है उसमें वो पेशावर की कप्तानी करता है और उसके अंदर उसकी परफॉर्मेंस अच्छी है, बुरी नहीं है।
हाँ।
लेकिन आप देखें कि Sarfraz जब टीम से बाहर हुआ है तो पूरा पी एस एल था टू प्रूव हिमसेल्फ, फिर वो ऊपर भी खुद खुद कप्तान था क्वेटा ग्लैडिएटर का, तो वो नंबर चार पे भी आता रहा, नंबर तो वो उतनी परफॉर्मेंस नहीं कर सका।
हाँ। हम्म।
अब वो टीम में है, ठीक है, मैं नथिंग अगेंस्ट Sarfraz कि उसकी जो पास्ट परफॉर्मेंसेज हैं या जो भी पास्ट पाकिस्तान के लिए कप्तानी करता रहा, मैं उसके अगेंस्ट नहीं हूँ, लेकिन मैं तो सिर्फ जो करंट आपको हार्श डिसीजन लेने हैं, आप इसके बगैर आप नहीं चल सकते।
हम्म।
आपके पास मिसालें मौजूद हैं। अभी आप जो करंट इंग्लैंड ने जो टीम अनाउंस की है, बटलर को बाहर कर दिया है, उन्होंने हेल्स को कंसिडर ही नहीं किया, ठीक है।
हेल्स को कंसीडर ही नहीं किया, आर्चर बाहर,
तो आप आप देखें तो आप क्यों वो वो भी सिर्फ फ्यूचर को ए, सामने रख रहे हैं। मतलब उन्होंने अपनी एक टीम बैलेंस टीम बनाई है, ये नहीं है कि हमारे से वो स्टैट्स जैसे आप बता रहे थे हमारे से वो आगे हैं।
हाँ।
पाकिस्तान जो है पिछली चार सीरीज़ जो है वो पाकिस्तान हारा हुआ है, पाकिस्तान ने एकदम डिप किया है, नंबर वन से नंबर चार पे आया है।
हम्म।
इसलिए पाकिस्तान को अब बहुत ज़्यादा इसके ऊपर चीज़ों को सोचना है, इसको थोड़ा सा पाकिस्तान को अपने फ्यूचर प्लान्स को भी जो है ना
आउट ऑफ the box जाना है जी।
हम्म हम्म हम्म।
वो रीशेड्यूल करना है कि हमने इसको कैसे अब आगे लेके जाना है, हमने किस तरह टी ट्वेंटी की टीम भी बिल्ड करनी है।
ओपनर किसे होना चाहिए?
ठीक है जी।
ओपनर देखें, मेरे ख्याल में तो हैदर को ही होना चाहिए, ठीक है, बाबर के साथ, ठीक है।
बाबर के साथ। ठीक है।
थोड़ा सा देखें बाबर एंड वो होगा। अब फ़खर है, फ़खर भी आउट ऑफ फॉर्म रहा है,
मुसलसल।
हाँ हाँ।
मुसलसल रहा है। अच्छा चले मैं मानता हूँ अगर फ़खर को खिलाना है तो फिर फ़खर की क्या परफॉर्मेंस है, इवन जो दो तीन मैच ये इंग्लैंड में ही खेले हैं, ठीक है, तो उसमें इस, इनको अब प्रैक्टिस मैच में हाँ थोड़ा अच्छा किया, लेकिन अब मेरे लेकिन मुझे जो अब अगर मेरे से आप मिसबा की साइकी पूछ लेंगे तो वो <laughs> फ़खर से ही जाएगा, ठीक है, वो Shoaib मलिक से ही जाएगा, वो Hafeez से ही जाएगा, बिकॉज देखिए आप आप टेस्ट सीरीज़ हारे हुए हैं, अब आप he is desperate to win this series, T twenty series, तो वो अपना पूरा एक्सपीरियंस और एक आधे जो दो नए लड़के हैं वो डालेगा।
टेस्ट में नहीं, वो प्रैक्टिस मैच में उसने एक दो में अच्छे रन किए हैं, किए हैं, अच्छे रन किए हैं। हाँ जी। अच्छा। हम्म। हाँ। हाँ। हम्म।
अब मुझे एक चीज़ जिस पे आप शायद कि आप लोगों की नज़र नहीं पड़ रही है, वो शादाब है।
हम्म।
मुझे लग रहा है कि कोई पता नहीं शादाब वन डाउन आए इस इस पिंच हिटर है और मिसबा जिस तरह उसको पीएसएल में ऊपर खिलाता रहा तो क्या पता इसमें भी वो इसको
पिंच हिटर
मिसबा को ज़्यादा
ऊपर
सभी भाई मैंने मैंने इसका बैटिंग ऑर्डर नहीं दिया था।
मेहरबान नहीं है यार शादाब पे।
हाँ
शादाब देखे शादाब पीएसएल की फॉर्म बड़ी अच्छी लगी है उसकी इसमें कोई शक नहीं और आपने बड़ा बड़ा वैलिड आपने पॉइंट उठाया इसमें कोई नहीं टेस्ट में तो उसके साथ ज्यादती कर दी ना।
अच्छी लगी है। और टेस्ट में भी बुरा नहीं खेला है।
वो एज ए बॉलर था नहीं वो आपकी ठीक है।
नहीं, मैं एज ए देखें बैट्समैन था बैटिंग में भी ही प्रूव्ड कि he can bat.
He can bat and credit goes to PSL इसमें कोई शक नहीं।
अच्छा अच्छा आप समझते हैं कि दोनों सीनियर खिलाड़ियों को Shoaib और Hafeez को
मेरे ख्याल है दोनों सीनियर खिलाड़ियों को से जाएगा
जाएगा
जाएगा।
इस मैच में लाजमी जाएगा।
वो जाएगा।
तो फिर ये खुशदिल शाह वगैरह के इनको कब कब मौका कोई मिलेगा?
अब खुशदिल शाह और इफ्तिखार में से एक ने खेलना है ठीक है अगर मेरे पे जा मैं अगर हूँ तो I will play with खुश खुशदिल शाह
हाँ।
बट ही
अच्छा।
ठीक है।
डजेंट प्रूव अगर पास्ट में देखें इफ्तिखार बेहतर है।
हाँ वो ऑस्ट्रेलिया में अच्छा खेला है वो।
हाँ नहीं वो श्रीलंका के ख़िलाफ़ भी और ये जो हमारी होम सीरीज़
अच्छा आप बोलते रहिए, बाकी थोड़ा सा धूप धूप आ गई, हम खड़े होकर बाकी शो कर लेंगे, आप बोलते रहिए।
हाँ ठीक है
आप बोले, मैं
ठीक है।
बिल्कुल सही कहा।
ज़रा इसको
इसमें देखें सभी भाई हुआ क्या है? हुआ यह है कि इफ्तिखार ने शॉर्टर फॉर्मेट में ना अभी रिसेंट पास्ट में भी परफॉर्म करना शुरू कर दिया।
हम्म हम्म
ये बड़ी अच्छी चीज़ है इसमें कोई बुरी चीज़ नहीं है।
हाँ जी।
फिर खुशदिल शाह देखें आप एकदम सारे रुकीज के साथ नहीं जाएंगे। अगर आप ऊपर हैदर अली को ले रहे हैं तो दरमियान में आपको किसी ना किसी को तो चाहिए।
हम्म हम्म
कई दफ़ा ऐसा हुआ है कि
ਭਾਈਜਾਨ ਇਹ ਦੱਸੋ ਅੱਜ ਨਾਸ਼ਤਾ ਕੌਣ ਕਰਾ ਰਿਹਾ ਪਹਿਲੇ ਇਹ ਦੱਸੋ।
नाश्ता सभी साहब ने कराना है कितने दिन ਦਾ ਚੁੱਪ ਹੋ
क्या
जी जी मैं नहीं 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 नहीं
ਗਿਆ ਕੋਚ।
ਨਾ
नहीं
ਉਹ ਟੰਗ ਹੀ ਦਰਦ ਸੀ ਨਾ ਤੇ ਸਾਡੇ ਮੂੰਹ 'ਚ ਵੀ ਰੋਟੀ ਨਹੀਂ ਜਾ ਰਹੀ ਸੀ ਇਸੀ ਵਾਸਤੇ।
ਨਹੀਂ ਉਹ ਨਾਨਾ ਬਣਨ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਜੀ।
ਨਾਨਾ ਤੇ ਦੇਖੋ ਬਣ ਰਹੇ ਨੇ ਨਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਦੇਖੋ ਪਲਿਆ ਪਲਾਇਆ 50 ਸਾਲ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲ ਗਿਆ ਇਸ ਗੱਲ 'ਚ। देखो ये फख्र की बात है सारी दुनिया क्रिकेट के लिए इसमें।
ਇੱਧਰ ਆ ਜਾਓ ਇੱਧਰ ਆ ਜਾਓ।
देखिए हम तो कहते हैं जो स्पोर्ट्समैन होते हैं जैसे आप कोच हैं हम जर्नलिस्ट हैं हमारी तो कोई बाउंड्रीज ही नहीं है।
बिल्कुल सही है।
हाँ जी।
बाकी जब पाकिस्तान खेलेगा तो डेफिनेटली हम पाकिस्तान के साथ हैं इसमें तो कोई राय नहीं है।
आज
हाँ।
लेकिन अगर अल्लाह ताला इतने बड़े प्लेयर इस वक्त दुनिया क्रिकेट का सबसे बड़ा प्लेयर है एक Kohli छोटा आ रहा है तो इट्स गुड.
सही बात। अच्छा जी मोहसिन भाई। अच्छा मोहसिन भाई एक सवाल और था। ਹਾਂ ਇਹ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਥੋੜੀ ਦੌੜ ਲਾਣੀ ਪਏਗੀ ਉਹ ਉਹ ਤੇ ਉਹ ਤੇ ਰਹਿ ਗਿਆ।
के लियावा रह गया कुछ? मैं ले आना जनाब साजिश है मेरे खिलाफ।
ਨਹੀਂ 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 ਤੁਸੀਂ ਆ ਜਾਓ ਆ ਜਾਓ।
लेकिन Rizwan देखें मैं ये बात करूंगा कि खुशदिल शाह और इफ्तिखार दोनों को अब क्योंकि Hafeez खेलेगा Shoaib खेलेगा तो ये इनमें से कोई भी नया लड़का जो है वो एक बाहर होगा।
ਹੂੰ। हाँ जी। Thank you. हम्म हम्म हम्म।
लेकिन ये बोथ जो है दोनों हैं ये कैपेबल हैं।
हाँ।
खुशदिल शाह की जो हिटिंग है वो मैं तो उस मेरी टीम में भी वो रहा है जो लास्ट में चैंपियनशिप जीता हुआ हूँ उसने तीन सेंचुरियाँ बनाई थी और ठीक ठाक बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ। एक मैच तो उसने ठीक ठाक साढ़े तीन सौ की चेज करवाया था।
तो
हाँ
हम्म हम्म हम्म।
इसलिए फिफ् वन
हंड्रेड एंड थर्टी या फिफ्टी आउट किया था हाँ।
हम्म हम्म।
फिफ्टी उसने किया था वनडे में और बड़े लंबे लंबे छक्के और टी ट्वेंटी की जितनी भी वो क्रिकेट डोमेस्टिक की खेलता है हालांकि पीएसएल में उसको उस तरह
हाँ।
हम्म।
चांस नहीं मिलता उसको रेगुलर प्लेस मिलनी चाहिए रेगुलर नंबर मिलना चाहिए कि वो एक अच्छा प्लेयर बन सकता है।
हाँ।
खुशदिल जो है वो फिर he can bowl a bit एक दो तीन ओवर वो कर सकता है अच्छा प्रॉस्पेक्ट है।
हाँ अच्छा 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 प्रॉस्पेक्ट है अच्छा प्रॉस्पेक्ट। तरुण शर्मा साहब ने ये पूछा था जी सवाल और नाम उनका आ गया ज़हन ज़हन में कि इनफॉर्म Rizwan के साथ जाना चाहिए Sarfraz के साथ। तो काफ़ी आपने सुन लिया कॉम्प्रिहेंसिव हमने इस पर बात कर ली डिटेल में। और उसके अलावा एक सवाल है कि जी तीन ज़ीरो से श्रीलंका जैसी बी टीम से पाकिस्तान में हारने की क्या वजह थी भाईजान, ये बता दीजिए।
हारने की वजह यह थी कि जनाब और ये आसमान थे सन बयान दे चुके सन ना।
क्या? हाँ
नहीं आप हंस रहे हैं, मैं आपको बड़ा सीरियस, और ये बेशक सभी साहब के अंडर वो खेला है, लेकिन ये इंडोर्स करेंगे कि वो देखें उसने आते ही जो पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस है उठा लें पड़ी हुई है, उसमें उन्होंने फरमाया मैं टीम का माइंड सेट चेंज करूंगा, अग्रेसिव कर दूंगा।
नहीं वो आसमान, हाँ हाँ जी हाँ
कहीं हमें अग्रेशन नज़र आया है सभी साहब आज तक?
नहीं नजर आया, वही तो असल में
यही वजह हुई। देखिए Rizwan, आपको नहीं चेंज करना चाहिए था।
हाँ।
Now you had to eat your own words.
हाँ
जब आपने कहा जी कि मेरे प्लान्स में नहीं है क्लियरली, फिर आप जब अच्छा बी और सी से नहीं आ रहे, वो ई से आ रहे हैं।
हाँ। हाँ।
आखिरी में, आखिरी टी ट्वेंटी में उन्होंने पांच अपने उनमें से भी बिठा दिए।
उन्होंने पांच चेंज
बिठा दिए।
उन्होंने कहा Rizwan तू आ जा, सभी तू आ जा, mohsin तू आ जा, फिर भी जीत गए। तो it shows my dear brother के मिसबाउल हक लैक्स डायरेक्शन।
हम्म
मैं अब भी कहता हूँ,
ये तो है।
लेकिन देखो यार, यहाँ पे आप उनकी बात नहीं करते कि जिनको मौका मिला था, उमर अकमल को, अहमद शहजाद को, उनको आप गोल कर देते हो यार।
मैंने दिया था, मैंने दिया था, नहीं मैंने दिया था, नहीं मैंने दिया था, नो मैंने दिया था।
नहीं तो सही सही नहीं दिया था, सही मौका नहीं मिला, मौका सही नहीं मिला, मौका सही नहीं मिला था, मौका मिला था, सही मिला था यार।
भाई मेरा सवाल क्या है, मैं क्या पूछ रहा हूं, मैंने दिया था, आ मैंने दिया था।
ये क्या बात हुई? देखें, आप हमेशा बात करते हैं वो टैलेंटेड खिलाड़ी हैं, तो जब उनको मौका मिल जाए,
सभी साहब बात वो करनी चाहिए, मैंने दिया था। आप प्रेशराइज होते हैं कराची से, या तो मैंने दिया था, जब वो भी आपकी गलती थी, अगर आपने उन्हें मौका दिया, क्यों दिया?
यार देखो आप अपनी बात की कॉन्ट्रडिक्शन कर रहे हो यार।
खैर नहीं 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 सुन लेना
हमेशा आप बोलते हो उमर अकमल उमर अकमल उमर अकमल, उसका मौका मिल गया तो आप कह रहे जी क्यों दिया मौका।
यार, अभी मैं क्या बात कर रहा हूं, मैं अपनी बात से नहीं हट रहा, बात नहीं सुन रहा, मैं अपनी बात से नहीं हट रहा, मैं ये कह रहा हूं दिया तो मौका मिसबा ने ना, मेरे कहने पे तो नहीं दिया, अच्छा किया, मैं नहीं कह रहा बुरा किया, लेकिन जो मैं कह रहा हूं उसे सुन तो लेना, आप इमोशनल हो जाते हैं।
हाँ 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 तो अच्छा किया बुरा किया? हाँ तो फिर, हाँ तो यही तो बात है। हाँ जी हम्म
मैं ये अर्ज कर रहा हूं हजूर, आपके दिमाग में प्लान ही नहीं है, आपको पता ही नहीं है कि आपने करना क्या।
हम्म
ਕਦੀ ਤੁਸੀਂ ਸੱਜੇ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਕਦੀ ਖੱਬੇ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਕਦੀ ਉੱਤੇ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਕਦੀ ਥੱਲੇ ਜਾ। एक दफ़ा देखें, मैं नहीं कहता हम मिसबा के पीछे हाथ धो के पड़ जाएं, एक साल दे दें, छः महीने दे दें, लेकिन क्या होता है देखना होता है ना कि जनाब आप डायरेक्शन किस में जा रहे हैं, आपका विजन क्या है। पहले मैच के बाद Rizwan पता चल जाता है कि हमारा विजन क्या है। यहाँ तो अब मैच दर मैच हो रहे हैं, सीरीज ऑस्ट्रेलिया आप गए, वहां तो हम हमेशा हारते रहे, इंडिया भी हारता रहा, जीत के आ गया, तो तुसी हमेशा हारते रहे तो हारते रहोगे। अच्छा चलो मान लिया, इंग्लैंड में तो आप कभी नहीं हारते थे, अब क्या हुआ?
हम्म
देखे ना कोई तो है। और सभी साहब अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के दोनों कहें, क्या इंग्लैंड की ये तारीखी तारीखी कमजोर तरीन टीम नहीं थी?
तारीखी ये देखा ना, ये तो हम इस
आज
इस दफा भी आप नहीं जीत
पे कितना
थी थी यार
सके।
डिस्कस कर सकते
कमजोर। वापस उमर अकमल और अहमद शहजाद पे आए और उन दोनों को मौका मिला।
देखें जी, अहमद शहजाद का तो नहीं, उमर अकमल को चांस ठीक मिला था, that doesn't justify, that's their problem.
हाँ hmm
मैं समझता हूँ ठीक चांस मिला था,
हाँ तो हाँ चांस मिसबा ने दिया, अच्छा काम किया, अच्छा काम
ठीक है,
नहीं नहीं अच्छा
किया,
अच्छा
किया, ठीक है।
और उन्होंने परफॉर्म नहीं किया, इसमें मिसबा का कसूर नहीं है।
किया। वो परफॉर्म तो उन्होंने करना था ना, हमने तो इस पे नहीं कहा।
हाँ उन्होंने करना। देखें फिर वापस जब उन्होंने परफॉर्म नहीं किया, फिर वापस सीनियर खिलाड़ियों को लेके आए हैं जनाब।
ये डायरेक्शन नहीं है ना बच्चा, ये डायरेक्शन नहीं है।
ज़ाहिर है परफॉर्म नहीं किया तो परफॉर्म नहीं तो यार आपका है नहीं, उसमें बेंच ही नहीं।
इसमें Rizwan देखें, मैं इसमें मैं बार बार एक चीज़ ये कहता हूँ कि असल में कि एकदम से फिर नहीं निकालना चाहिए आपको, एक एक दो दो करके, एक एक दो दो करके आप सीनियर प्लेयर्स को ऐसा ऐसा बिठाते जाएं।
भाईजान, तीन मैच कम है। हाँ
आप अभी फास्ट बॉलर्स तैयार कर रहे हैं, देखें ना आपने टेस्ट सीरीज़ में भी एकदम नई बॉलिंग खिला दी और रिजल्ट आपके सामने है।
आपके सामने।
वही देखें आप, एक अगर नसीम शाह खेलता, एक आधा टेस्ट मैच उसको खिलाते, उसको ग्रूम करते, साथ आपके वहाब या आमिर खेल रहा होता तो थोड़ा सा प्लेयर भी लर्न करता।
हाँ कोई एक्सपीरियंस खिलाड़ी हो
शाहीन शाह
इवन इमरान खान सीनियर बड़ा अच्छा बॉलर था,
बॉलर था, तो इसी तरह अब टी ट्वेंटी के अंदर भी पाकिस्तान को
चलो छोड़ो, जो टेस्ट हो गया हो गया। अभी टी ट्वेंटी की बात करें। टी ट्वेंटी में मैं आपसे जो पूछना चाहता हूँ मोहसिन भाई और सभी भाई वन बाय वन, मोहम्मद आमिर को जब उसने टेस्ट से रिटायरमेंट की तो थोड़ा गुस्सा दिखाया गया, इवन कि उसको टी ट्वेंटी से भी निकाल दिया गया, ठीक है, टी ट्वेंटी से भी वो नहीं था स्क्वाड में, जो मैं समझ
नहीं था, नहीं था, सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट से भी निकाल।
कॉन्ट्रैक्ट में भी नहीं है।
हाँ तो मैं जो जो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है कि ये उसके साथ भी जाती है और कंट्री के साथ भी जाती है। अगर आपका एक ऐसा बॉलर है कि जिसने आपको वो आपको पता है मैच विनर है, एटलीस्ट शॉर्टर फॉर्मेट में, बड़े में उसने नहीं खेला, ठीक है, डिबेटेबल बात है, लेकिन जिसमें वो खेल सकता है उसमें तो मौका मिलना चाहिए था। और अभी भी इस साल उसने कोई चौबीस पच्चीस आउट किए हैं, लीग क्रिकेट की बात करूँ सबसे ज़्यादा फास्ट बॉलर बॉलर्स में, तो अब उसकी वापसी आई है टी ट्वेंटी में, खुश आइंद बात है ये।
नहीं नहीं, बिल्कुल खुश आइंद बात है और बिल्कुल उसको पाकिस्तान को अभी ज़रूरत है। देखिए पाकिस्तान के अभी ठीक है ये बॉलर यंग नीचे से आ रहे हैं, हारिस रऊफ़ आ रहा है, वो टी ट्वेंटी का गुड प्लेयर है, आपका शाहीन शाह है, आपका नसीम शाह है, ये स, इनको लेकिन साथ साथ एकदम से आप प्लेयर को निकालते हैं, फिर जब रिजल्ट बुरा आता है फिर आप टू बैक टू पीछे चले जाते हैं, फिर आप कहते हैं हाँ जी आप वहाँ भी आ जाओ जी, अब आमिर भी आ जाओ, सारे आ जाओ।
हाँ। स्क्वायर वन, हाँ।
तो ये चीज़ एक्चुअली नहीं होनी चाहिए। आपने किस तरह अपनी टीम बिल्ड करनी है, अपना रोड मैप बनाएं भाईजान। आपने किस तरह आप किस प्लेयर को आप आइडेंटिफाई करें कि आप किस तरह आपने अब ये प्लेयर जाएगा इस 2022 में शेख इमरान आमिर चला जाएगा तो उसकी जगह कौन लेगा, वो पीछे से तैयार होता हुआ आ रहा है।
हाँ। बेस्ट
इसी तरह आप आपके पास प्लेयर पीछे कोई है कि जो अब Hafeez को रिप्लेस करेगा, जो अब आपका प्लेयर कोई है कि जो Shoaib मलिक को रिप्लेस करेगा, तो वो उसको फिर आपने साथ रखें, उसको ग्रूम करें।
होना चाहिए। भाईजान आमिर ਭਾਈਜਾਨ ਆਮਿਰ ਨੇ ਟੈਸਟ ਕ੍ਰਿਕਟ ਛੱਡੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ 2032 ਤੱਕ ਖੇਡੇ ਟੀ ਟਵੰਟੀ, ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ 2022 ਚ ਹੀ ਚਲਾ ਜਾਏਗਾ। ਤੇ नहीं नहीं I I got it, I I am just trying to
नहीं मैं मतलब मिसाल दे रहा हूँ, मतलब कि इसको उसको जो है ना,
देखिए मैं बताता हूँ इसमें क्या है, इसमें अगेन है कि lack of direction, lack of thinking, पता ही कुछ नहीं है।
हाँ hmm Is Amir a match winner bowler in T20?
आके
Yes
Amir Amir is no doubt a match winner bowler, not only in one day T twenty,
Hmm
test
also in test cricket. That is your fault. You should have convinced him, you should have picked and choose like England series. You have given Amir, like Sri Lanka, Bangladesh, you have given him rest.
hmm
ये तो एक कॉमन सेंस की बात है, अगर आपको पता ही कुछ नहीं है आप इसको लगा देना। जिसने बनाया आमिर किसकी प्रोडक्ट है, शदाब किसकी प्रोडक्ट है, ये सारे किसकी प्रोडक्ट हैं, इसकी लगा देते, इसको घर भेज दिया। क्यों? क्योंकि जनाब आपको ज़िल्ले इलाही को चेहरे पसंद नहीं है।
देखें Rizwan, देखें मैं जो यहाँ एक दफ़ा पहले भी ये मैं बात कर चुका हूँ कि देखें अगर ये मेरी उंगली ख़राब है, ठीक है, तो इसको काट देना इसका इलाज नहीं है।
हाँ। हाँ।
इसका इसको ठीक करना, इसको बेहतर करना, इसको दोबारा लेके आना, ये इसका इलाज है। तो अगर परफॉर्मेंस नहीं कर रहा था आमिर तो उसकी उससे
सही है।
इसका एक और भी है ना सभी भाई, एक और भी है कि ये उंगली की जड़ क्यों खराब क्यों हुई, पहले तो मैं वो देखूंगा
परफॉर्मेंस क्या करने किसने करवानी थी? हाँ देखें ना, बीमारी
हाँ।
रीजंस, फिर मैं इलाज करूंगा।
बीमारी की जड़ तो आपको उसको बिल्कुल राइट ऑफ नहीं करना चाहिए था।
सर जी देखें, आपको डॉक्टर चाहिए, आप कंपाउंडर लगा रहे हैं,
हम्म
हम्म।
स्पेशलिस्ट भी नहीं, आप तो डॉक्टर भी नहीं, आप तो कंपाउंडर लगा दिया है।
हम्म।
आपने जेट फाइटर की जगह आपने एक सुजुकी चलाने वाले को लगा दिया, तो फिर इसी तरह होगा।
ठीक है ठीक है जी। और सवाल एक जुनेद साहब ने पूछा हुआ है।
और जुनेद खान को निकाल दिया हुआ है, जुनेद से याद आया जी, पूछे।
हाँ वो कहने की जी तीसरे मैच में पाकिस्तान को जीत के लिए नहीं जाना चाहिए था। अब देखिए, आप जब 600 बोर्ड पे लगा हो, आपके 75 पे पाँच आउट हो जाएं, आपका कैप्टन और विकेट कीपर कर करा के 200 आप फॉलो ऑन हो चुके हो, दोबारा आपकी बारी आई हो, बारिश आ रही है, कंडीशंस ऐसी हैं, तो उसमें आप कैसे मैच जीतेंगे?
मर मरा के
आप मतलब अभी सवा तीन सौ आप उतारेंगे, फिर आप डेढ़ दो सौ ऊपर करेंगे, फिर जाके अब आपकी हमारी जो बैटिंग है वो दो इनिंग्स के मिला के पाँच सौ नहीं करती। इस तरह की हरकत हमने की थी एक दफ़ा न्यूजीलैंड में, हम सीरीज़ में अभी 2016-17 में एक मैच हम हारे हुए थे, तो दूसरा जो मैच था उसमें हमें समझ नहीं आ रही थी हमने क्या करना है, जीत के लिए जाना है या ड्रॉ करना है।
हाँ
वो करते कराते <laughs> एंड पे हुआ ये कि हम मैच हार गए वो वाला।
देखिए, अगर तो ये पूरे पाँच दिन का मैच होता ना, कोई इसमें स्टॉपेजेस ना होती, तो फिर कुछ ना कुछ पाकिस्तान को ये सोचना
हाँ
हाँ पाकिस्तान हार जाता आराम से, कुछ ना
था, फिर सोचना था
तो
कुछ क्या
पाकिस्तान को।
फिर कोशिश करता ना।
जो आपने पहले मैच में जीता हुआ, मैं उसके बाद आप मेंटली हार गए थे।
हम्म
Thank you very much to Azhar Ali, thank you very much to Mohammad Rizwan के तीसरे मैच में उन्होंने आपको इन रखा है।
नहीं हार तो हा, पाकिस्तान जो थर्ड टेस्ट मैच में चार बॉलरों से गया है तो वो इट शोज द मेंटालिटी.
नहीं देखिए, पूरा अगर मैच होता ना,
ए मैं चीका मारता रहा।
हाँ
नहीं भाईजान, पूरा मैच होता तो फिर तो कोशिश भी की जा सकती थी, लेकिन मैच ही नहीं हो रहा पूरा।
कोशिश वही मैं कह रहा हूँ कि फिर हाँ
Rizwan अगर पूरा मैच होता तीन दिन में ये मैच पाकिस्तान हार चुका होता।
हाँ पूरा मैच होता तो फिर there was more वो
चले वो एक अलहदा बात है, लेकिन पाँच दिन पूरे
ਸੱਬੀ ਭਾਈ 500 ਰਨਾਂ ਦਾ ਪਹਾੜ ਤੱਕ ਕੇ ਅੱਧੇ
कोशिश।
पहाड़ होंगे।
ਤੇ ਵੈਸੇ ਹੀ ਹਾਰ ਜਾਂਦੇ ਸਨ
हम्म
हाँ ठीक है।
ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਤੇ ਹੱਥ ਪੈਰ ਕਾ ਔਰ ਕੈਚਸ ਕਿੰਨੇ ਛੁੱਟੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੇਖੋ,
हाँ
हम्म
एरिया ऑफ कंसर्न है इंग्लैंड ਵਾਸਤੇ ये सारी चीजें इस सीरीज में बहुत।
हम्म
फिर जेसन रॉय का आज ना होना, हम टी ट्वेंटी पे बात करते हैं, हम पाकिस्तानी स्क्वाड पे ही बात किए जा रहे हैं,
हाँ।
हम्म
इंग्लैंड का भी स्क्वाड है उस पर हम बात ही नहीं कर रहे।
देखे उन्होंने विली को वापस लाया और आयरलैंड की सीरीज में हालांकि पहला मैच उसका बहुत अच्छा था आयरलैंड के खिलाफ, उसके बाद उसको कुट पड़ी है, साठ भी दिया उसने, आउट किए हैं उसने दो, लेकिन ये सारी चीज़ें जहन में रखे।
हाँ। हम्म
जॉर्डन को ला, वो लाए हैं मोइन अली को, टी ट्वेंटी स्पेशलिस्ट वो लाए हैं।
हम्म।
उन्होंने अगर बटलर निकाला है, आर्चर निकाला है, हेल्स निकाला है, रूट नहीं खेल रहा, तो there must be some reason. आप उनकी मेंटेलिटी देखें, वो टीम तैयार कर रहे हैं, आप क्या कर रहे हैं?
इस पे एक वाक़या ही सुना दूँ इधर आपको।
बिल, बिलिंग्स है, बेंटन है, बिलिंग बिलिंग।
हाँ वाक्य सुना दें जल्दी से।
हाँ जी हाँ जी दसो दसो जी।
क्यों जी Rizwan साहब वाक़या सुना ये जो 2000 हमारा अठारह में जब पहला टूर्नामेंट था शादाब खान का,
हाँ जी
हम्म
फर्स्ट वनडे टूर्नामेंट था, जनवरी थी, हमारा कप्तान था सुहेल तनवीर, रावलपिंडी की बात कर रहा हूँ।
हाँ जी हाँ जी
तो पहले मैच में शादाब को मैंने खिलाया, तो शादाब को जो है वो तकरीबन ना साठ, जिस उन्होंने कहा कि साठ रन पड़े, ठीक है।
हाँ जी ठीक है।
सुहेल तनवीर मेरे पास आया, मुझे आके सुहेल तनवीर कहता है कि सभी भाई अगले मैच में ना ये बच्चा है, अभी इसको ना खिलाएं, ठीक है।
अच्छा।
तो आप जो है ना, काशिफ भट्टी था मेरी टीम में, कि आप काशिफ भट्टी को खिला लेते हैं, इसको ना खिलाएं।
हाँ ठीक है।
मैंने कहा सुहेल देख प्लेयर मैंने बनाना है इसको, ठीक है, ये ਪੰਜਾਹ ਦੇਵੇ, सौ ਦੇਵੇ, ਚਾਲੀ ਦੇਵੇ, ਇਹ ਸਾਰੇ मैच खेलेगा, make up your mind as a captain, और इसको परफॉर्मेंस तूने अंदर करानी है, इसको स्लिप रख के दे, इसको क्या है कि थोड़ी अटैकिंग बॉलिंग, लेग स्पिनर थोड़ा एक्सपेंसिव होता है, लेकिन लेग स्पिनर से आप एज ए कोच या एज ए कप्तान क्या डिमांड करते हैं कि मुझे
हाँ। हम्म। हाँ।
विकेट टेकिंग।
दो तीन विकटें लेके दे बीच में, ताकि कोई भी टीम जब आउट होती है तो प्रेशर में आती है।
हाँ हाँ विकेट लेके दे, बिल्कुल सही बात।
तो प्लेयर को इसी तरह बनाया जाता है। मैंने कहा ये जो मर्जी हो जाएगा, शादाब ये सारे मैच खेलेगा, चाहे वो एक मैच में सौ रन खाए। तो इस तरह का कॉन्फिडेंस जब तक आप अपने प्लेयर्स को नहीं देंगे
हाँ बिल्कुल सही बात है।
ਫਿਰ ਅੱਗੇ ਵੀ ਦੱਸੋ ਨਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਚੈਲੰਜ ਕੀ ਕੀਤਾ ਸੀ ਸ਼ਾਦਾਬ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ, ਉਹ ਦੱਸ ਦਿਓ ਜਲਦੀ ਨਾਲ।
तो शादाब ਦੇ ਵਾਲੇ ना फिर टीम मीटिंग हो रही थी, ठीक है, सारी टीम बैठी हुई थी।
हाँ।
तो उस वक्त अभी शादाब कोई पाकिस्तान नहीं था खेला हुआ, उस वक्त मैंने ये प्रिडिक्ट किया था कि ये सौ टेस्ट मैच खेलेगा, चार सौ वनडे खेलेगा, चार सौ टी ट्वेंटी खेलेगा।
चार सौ तो बहुते हो गए ने यार,
सर ये खेलेगा, एक प्रिडिक्शन मैंने की ना।
यार एक प्रेडिक्शन ਸੀ ना, मतलब एक
मतलब लीग क्रिकेट के
अच्छा
बकअप किया,
डाल के।
अच्छा, फिर मुझे सुहेल तनवीर ने कहा,
बकअप किया।
हाँ
कहना पा बड़ा आपने मोटिवेट किया, बड़ा उठाया उसको। मैं कहा सुहेल में उठाया नहीं है, ए करेगा खेलेगा।
हाँ हाँ तो बस देखें ये निगाह भी होती है कोच की।
देखें इस वक्त स्टैट्स जो भी कहें, पाकिस्तान पाकिस्तान को ये मैच जीतना चाहिए।
मोबाइल निकालने।
बिल्कुल
अगर पाकिस्तान ये मैच नहीं जीतता तो फिर इनको रीथिंक करना चाहिए कि अगर इस टीम से भी नहीं।
देखिए, Pakistan cricket need victory, series victory.
हाँ।
Pakistan को इस वक्त ये बड़ी बैडली नीडेड कि इस जो कोचिंग स्टाफ के ऊपर भी बहुत प्रेशर है कि आप पाकिस्तान को ये टी ट्वेंटी सीरीज़ हर सूरत में जीतनी है।
हम्म बिल्कुल सही है जी।
अभिषेक साहब हैं जो हम अभिषेक माल जो हमें मुसलसल उनकी बेटी की सालगिरह थी,
हाँ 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 क्या बिल्कुल वो मैसेज आया था,
हैप्पी बर्थडे
ट्रिशा ट्रिशा तो है very
हैप्पी बर्थडे।
Trisha.
very happy birthday Trisha बच्चे, Many many happy returns of the day. अल्लाह ताला आपको ज़िंदगी दे, सेहत दे। इसके अलावा हैं जी गिरीश चांद, मुबारक चांद, ऑफिस वर्क एस एम टैक्स समाधान, साहिल शर्मा, सिद्धार्थ कृपा कृपा के आर आई पी ए, हाजिक इम्तियाज़, राठौर सचिन, आदित्य कुमार, माइको एंजलो सेलास की आज बर्थडे है जी।
Happy birthday Mike,
Many many happy returns of the day my dear brother.
हम्म।
अल्लाह ताला आपको ज़िंदगी दे, सेहत दे। संदीप यादव हैं, तुखरम हैं, डॉक्टर रवि दब-, दबास हैं, विबोर केले हैं, हर्षित किंग हैं, विकास कुमार की भी आज बर्थडे है जनाब।
हैप्पी बर्थडे।
हैप्पी बर्थडे जनाब। तो बड़े लोगों की बर्थडे हुई है जनाब, बहुत बहुत मुबारक। सब सैयद नबी हैदर, ये मौला अली के रोज़े पे हैं माशाल्लाह, आलिम दीन बन रहे हैं, नजफ़ अशरफ से हैं, हमारे बड़े फ़ैन हैं। थैंक यू वेरी मच जी सैयदी। दुआ कीजिए सारे सारों के लिए कि मौला अपने सदक़े में सारी बीमारियां और सब कुछ दुनिया से नफ़रतों को दूर कर दे। बबलू कुमार हैं जी, ये आपके बड़े फ़ैन हैं जी, बड़े आपको मैसेज शैसेज करते हैं, कहते जनाब पहले ਪੰਜੀਆਂ ਵਿੱਚ ਤੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਸਨ।
सही है।
ਲਓ ਜੀ ਬਬਲੂ ਜੀ, ਆਪਣੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਲਾਈਕ ਕਰੋ, ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ, ਬੈਲ ਦਾ ਆਈਕਨ ਦਬਾਓ, ਪੜਨ ਕਰਕੇ ਸਭੀ ਸਾਹਿਬ ਬਾਹਰ ਆ ਜਾਣਗੇ।
लाइक करें, सब्सक्राइब करें
ਜੇ ਨਾ ਆਣ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਣਾ, ਮੈਂ ਆ ਜਾਵਾਂਗਾ। इसी तरह मोहब्बतें प्यार बांटें।
और इनका जो चैनल है वो भी लाइक करें।
और इनका जो चैनल है
अच्छा, कल जो हम बात कर रहे थे, अभी बर्थडे से याद आया, कल मैंने नोट किया हुआ था डायरी में, लेकिन बस वो कुछ एक दो वीडियो में माहौल ऐसा बना तो याद नहीं रहा। मोहम्मद यूसुफ साहब की बर्थडे थी, पाकिस्तान के क्लासिक स्टाइलिश बैट्समैन, और 2006 जो उनका गया बहुत ही क्लासिक गया।
हाँ, एक और नाम बताया था मैंने।
आपने विव रिचर्ड का उन्होंने रिकॉर्ड तोड़ा, कोई नौ सेंचुरीज टेस्ट में एक साल में बना दी यार, नौ सेंचुरीज, अंदाज़ा करें आप, 1700 के आसपास उन्होंने रन कर दिए टेस्ट में।
वो बल, बोल दिया
स्टाइलिश एलिगेंट बैट्समैन। भाईजान एक एक जुमला बोल दो मोहम्मद यूसुफ ਤੇ।
नहीं नहीं, ग्रेट प्लेयर, great, one of the best.
बिल्कुल जी, मोहम्मद यूसुफ को तो मैंने बिल्कुल स्टार्ट से, जब उसको लाहौर भी नहीं खिलाता था, वो बहावलपुर से जाके खेला, और जैसे ही वो क्रिकेट में आया तो एकदम से नज़र आ रहा था कि ये इंटरनेशनल स्टफ है।
हाँ
अच्छा, एक
बिल्कुल सही बात है जी।
तो ग्रेट प्लेयर था।
मिथु का, मि-, मिक-, मिक्कू का एक था, एक लफ्ज मैंने क्या दिया, great player, one of the finest batsman in the middle order the Pakistan cricket has ever seen.
भाईजान ਤੁਸੀਂ नहीं कुछ कहना मोहम्मद यूसुफ से क्या? हाँ
मिक्कू ने ये कहा था जी कि लव यू आल। वो कहता कल भी मैसेज ਕੀਤਾ ਸੀ, क्या ਇਹ ਇੰਗਲੈਂਡ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਟੈਸਟ ਟੀਮ ਹੈ ਇਹ ਵਾਲੀ, ਇਹ ਇੰਡੀਆ ਨੂੰ ਇੰਗਲੈਂਡ ਵਿੱਚ ਹਰਾ ਸਕਦੀ ਹੈ? This is the weakest team, I don't think ਇਹ ਟੀਮ ਇੰਡੀਆ ਨੂੰ ਇੰਗਲੈਂਡ ਵਿੱਚ ਹਰਾ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਕਿਉਂ ਜੀ?
नहीं रह सकते, नहीं रह सकते।
ਚਲੋ ਹੈਲੋ ਜੀ ਮਿੱਕੂ ਸਾਹਿਬ।
ठीक है जी, अपना रखे ख्याल। See you tomorrow, take care, bye bye, अल्लाह हाफिज़। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਾਰਕ ਦੀ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਸੈਰ ਵੀ ਕਰਾ ਦਿੱਤੀ ਨਾਲ। Bye bye.